नमस्कार मेरा नाम ज्यानिश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष में और बिरप्पन स्रिंखला की यह स्टोरी नमबर है 47 तो इसका मतलब यह हुआ कि बिरप्पन की स्रिंखला शुरू हुई एपिसोर नमबर 305 से और आज की कहानी में तारीक है 17 अक्टूबर 2004 की रात और 18 अक्टूबर 2004 का दिन देखे बिरप्पन ने कहा है अपने फ्रेंड मिस्टर एक्स को कहबाया है कि हम 18 अक्टूबर की रात जंगल से बहार आएंगे हॉस्पिटर के लिए चलेंगे एम्बूलेंस तुम भेज़ना लेकिन मिस्टर एक्स आपको पता है स्टीएफ के कबजे में तो एम्बूलेंस त ड्राइब करेगा शरबानन जो स्टीएफ का ड्राइबर है और साथ में जाएंगे दुर्रई जो के बिजय कुमार स्टीएफ के चीफ हैं उनका बहुत ही भरोशे मंद है तो 17 अक्टूबर की रात किस तरीके से के बिजय कुमार ने का थी बड़ी लंबी रात थी क्योंकि 18 17 अक्टूबर को यदि बिरप्पन नहीं आता तो उसने कहा था कि फिर हम 20 अक्टूबर को आएंगे और यदि 20 अक्टूबर को नहीं आएंगे तो फिर 22 अक्टूबर को आएंगे आज की इस कहानी में आप यह भी समझेंगे कि बिरप्पन चाहे जितना होसियार था अंत सम को पता है कि कल मुझे विरप्तन का काम तमाम करना है बाकि जो टीम तयार हुई है उन्हें यह समझाया गया है कि हम एक बहुत ही कठोर ट्रेनिंग के लिए जा रहे हैं और के बिजय कुमार के लिए जो ट्रेनिंग होती है वह युद्ध जैसा होता है सिर्फ शरवानन और जानकारी है कि हमें किसी ऑपरेशन पर जाना है तो रात का समय के बिजय कुमार अपने पंगले पर वे रात को सोने की कोशिस करते हैं के बिजय कुमार के बारे में एक बात कही जाती है कि उनकी नीन बहुत गहरी है घोरा बेच कर सोते है और पत्नी जो है मीना वह गहरी नी के बिजय कुमार को ताना भी माती थी कहा कती थी जंगल में भी ऐसे ही सोते हो क्या यदि ऐसे ही सोते हो तो बिरपन तुम्हें किसी दिन उठा कर ले जाएगा तो देखे मीना को भी पता नहीं है बाइफ मीना को कि कुछ होने बाला है हाँ इस बात की संभावना दिख रही है कि ये सभी कुछ करने जा रहे हैं तो के बिजय कुमार जो घरी नीन सोते हैं घोरा बेच कर सोते हैं रात को सोने की कोशिस करते हैं लेकिन नीन कहां आती है हर आधे घंते पर नीन खुलती है और वे घरी देखते हैं शुबह आम तौप पर वे च्छा बज़े जगते थे लेकिन उस दिन फाइनली वे शुबह चार बज़े जग गए हैं और चार बज़े जग गए दिखिये दिन चल जा थी कि जब वे जगते थे तो पत्नी मीना जो है कौफी बना कर लाती थे तो उन्हें लगा कि चलो आज हम स्वें कौफी बना लेते हैं लेकिन मीना कौफी लेकर तयार है क्योंकि मीना को भी रात भर नींद नहीं आई है तो अब के विजय कुमार अपनी जिन्दिकी के बारे में सोचने लगते हैं मीना सामने बैठी है कुछी दिनों पहले इनका जो पिट डॉक था रिट्रीबर वो मरा था जिसे बच्चे बहुत प्यार करते थे तो उसकी याद आती है और फिर पत्नी मीना की सुहाग को देखकर सोचते हैं कि इसे अब तक मैंने जिन्दिकी में दिया गया मैं निस्चिंत रहा कि सोने का करा भी लाकर नहीं दिया हीरे की बात छोड़ दिजिए हाँ एक लॉकेट लाकर चरूर दिया था तो देखे जिस दिन से के बिजय कुमार को वह लोट्री का टिकट मिला था जिसमें बिरप्पन के आने की खबर थी तब से उए प्लान में ही लगे थे खैर तो उन्होंने कॉफी पी और क्या समझें नहीं समझें कॉफी के लिए पत्नी मीना को ठैंक्यू कहा पत्नी मीना ने कहा अल दिबिस्ट देखे के बिजय कुमार की दिन्चरिया में यह भी सामिल था क्योंगे जब सुबह उठते थे तो जिंजल के टेल से दस मिनट तक बहुत तेज गरारे करते थे आप कह सकते हैं कि हलक तक टेल को ले जाते थे और खंगाल खंगाल कर खांस खांस कर जितने बिशानों और जितने गर्बत चीज भीतर थे उन्हें बहार निकाल देते थे लेकिन आज बहुत बराते नहीं आज जिंदगी और मौत का फैसला होना है जीत हार का फैसला होना है तो यह काम भी के विजय कुमार आधा ही कर पाते हैं खेर तो अब वे घर से निकलने को तयार हो गया है घर पर आज कुछ नहीं होना है वे जाते हैं सुबह सारे च्छा बजे स्पी कंडन जिने कानन भी कहते हैं उनके घर पर वहीं मिटिंग है क्योंकि सेकंड जो कमांड है वो उन्हीं के पास है और वहां तमाम लोग बुलाए गये हैं जिने आज की ऑप्रेशन में सामिल होना है इसके पहले के बिजे कुमार और मिस्टर कंडन ने वह जगह जाकर देख ली थी जहां एंबुस लगाया जाना था जहां बिरप्पन को मारा जाना था उस जगह पर कई परिशानिया थी मतलब सांज धलते ही अंधेरा हो जाता था और जगह देख कर के बिजे कुमार ने यह सोचा था कि यहां मेरा काम पूरा होगा भगवान को याद किया था लेकिन जब वक्त कट रहा होता है और समय के पतिक्षा हो रही होती है तो आप जानी आपको भी महशूस होता होगा कि आपके भीतर बहुत सारे निगेटिव थाट्स आते हैं तो आपके भीतर बहुत सारे निगेटिव थाट्स आते हैं पता नहीं क्या हो जाएगा ये हो जाएगा तो ये गरबरी हो जाएगी और फिर रात दस बजे का बक्त उसे जंगल से निकलना था आने में बक्त लगता और चांदिनी रात थी रोजनी बिलकुल हल्की राती थी और जहां एंबुस के लिए जगा खोजी गई थी वहाँ इमली के छायादार पेर थे जो इस ठान को और अंधिरा का देते थे खैब तो के बिजय कुमार स्पी मिस्टर कंडन के ठिकाने पर पहुँच गए है बंगले पर पहुँच गए है और वहाँ पूरी टीम मौदूद है जिसे आज इस ट्रेनिंग को कहें या ओप्रेशन को कहें क्योंकि अभी ओप्रेशन के बारे में बहुत लोग नहीं जान रहे है उन्हें ब्रीफ किया जाना है के बिजय कुमार मानते हैं कि यदि आप बृफिंग नहीं करते हैं समझाते सही से नहीं हैं तो समस्या होती है तो एक सांकेतिक जिसे कहते हैं और जो फॉर्मुला बना हुआ है इस कठोर टाइप के अभ्यास में बृफिंग का जिसे आप प आमिले टिफोर्स को जानते हों, STF को जानते हों, तो ये परचलित सब्ध है SMESC, तो S मतलब होता है situation, हालात के बारे में जानकारी दी जाती है, जिन्हें लड़ना है, M का मतलब होता है mission, देखें, mission के तोर पर अभी training ही बताई गई है, मतलब हमें क्या काम करना है, E का मतलब होता है execution, कैसे करना है, और S का मतलब होता है support, मतलब जब operation होगा, तो आपको support कहां कहां से मिलेगा, और C का मतलब होता है command, तो command कौन कर रहा है, इस operation को, आपको उसकी ही बात सुननी है, और किसी की बात नहीं सुननी है, तो ये जो SMESC है, इसे पुलिस वाले जब मजाग की भासा में कहते हैं, तो कह देते हैं, Sergeant Major Eats Sugar Cookies, तो ये मिलेग की भासा है, तो खैर briefing के लिए सभी लोग बैठ गये हैं, और के बिजय कुमार अपनी बाते कहना सुरू किये, उन्होंने कहा कि सबसे पहली हिदायतों कि सारे लोग अपने mobile phone को बंद कर दे, अभी से बंद कर द कोई mobile phone नहीं बजेगा और अपने phone चमा कराती जी, तो देखिए सामने, जो operation के लिए तयार है, उसमें एक बंदा है, जो सब inspector लेबल का है, जब वह phone बंद कर रहा होता है, तो घंती बच जाती है, वह शर्मा जाता है, जिप जाता है, लेकिन ये जो call है, उसकी पतनी का है, और वह क्या न करे और क्या करे, phone को receive कर लेता है, पतनी परिशान है, वह कर रही है, सुनो, मेरा जो मंगल सुत्र है न, वह किसी कील में उलच गया है, मुझे अप्शकुन की संभाबना आ रही है, तुम साबधान दाना, इसलिए मैंने तुमको phone किया, कहीं कुछ गर्बन न हो जाए, तो केव बिजय कुमार इस conversation को सुनते हैं, केव बिजय कुमार को लगता है, मैं क्या कहूं, मुझे खुद नहीं पता है, कि जिंदगी दोबारा बापस लोटेगी की नहीं, लोटेगी, गोली कितनी चलेगी, कौन मारा जाएगा, खैब, सब इंस्पेक्टर बहादूर है, उसने अपनी पत्नी को समझाया, चिंटा मत करो तुम, ध्यान रखना अपना और बच्चों का, तो ये बाते टेलिफोन बंद करने के दोरान हुई, और वहाँ जो दो की परसंस मौजूद हैं, जो बिरप्पन से लगातार लग रह और यह कहकर बापस बुलाया गया, देखिए, पहले वो समझ नहीं पाया था कि इतनी अमजनसी क्या है, कि मुझे अपना धर्म, जो उसका पर्व है, और बहुत पवित्र पर्व है, उसके बीच में बापस बुलाया जा रहा है, लेकिन के बिजय कुमार ने कहा था कि देख कि देखो भाई, ऐसा है, आज जो है, गोली यदि चलाना परे, तो बगएर हुकम के मत चलाना, यदि बगएर हुकम के गोली चला दी, तो सारा खेल खराब हो जाएगा, और हमारे दो बहादू लोग, जिनके नाम सरबानन हैं, और दो रही हैं, वे मारे जाएंगे, तो पह इतने करीब होगे और ट्रेनिंग में, यह कह दिया गया है कि यदि गोली चलेगी, तो गोली कहां कहां चलेगी, तो अब हुशाइन को यह बात समझ में आ जाती है, कि जो आज की ट्रेनिंग कही जा रही है, वह कोई ट्रेनिंग नहीं है, यह पसीना बहाने की ट्रेनिंग यह तो खून बहाने का युद्ध है तो वह और उत्साहित हो जाता है विरप्पन की जानकारी अभी नहीं दी जाती है राज राजन और उत्साहित हो जाते हैं प्रफुलित हो जाते हैं कि आज इतने बड़े अभ्यास पर हम चल रहे हैं तो उनकी टीम में जो लोग हैं constables हैं या और भी जो है उन्हें गोई jump training पुरंथ कराने लगते हैं तो देखे jump training यह होता है कि आपको जोला, पित्ρू, हटियार के साथ इस तरीके से उपर से नीचे कुदना होता है या नीचे से उपर जाना होता है जिसमें कोई आबाज निकले मतलब दुस्मन समझ न ले कि किधर से कोई आ रहा है तो खैर तो ये ट्रेनिंग अब ये राज राजन भी परफुलिट है हुसाइन समझ चुके हैं कमिट कर चुके हैं कि गोली तब तक नहीं चलेगी मेरी ओर से जब तक जो कमांड बेहें ऑप्रेशन के उनका इसारा उनका संकीत नहीं मिलेगा और ये सारे जो लोग हैं उन्हें स्पीच चिन्नाश्वामी मॉनिटर कर रहे हैं तबी कानन आते हैं करीब बिलकुल के बिजय कुमार के पास और काते कोकून आ गई है कोकून मतलब देखिए इस ऑप्रेशन का नाम ही दिया गया ऑप्रेशन कोक लुखुन का मतलब था वो एम्बुलेंस आ गई है दुर्रईए और सर्वानन पहुँच गया हैं तो दुर्रईए और सर्वानन से केई बीजय कुमार मिलते हैं काते हैं से आते हैं इसके बाद कानन जिनके पास वह लोट्री टिकर्थ, आधी फटी हुई लोट्री टिकर्थ है, जिसके पहचान के बाद ही बिरप्पन एम्बुलेंस में सबाग होगा, वह दुर्रई को दे दिया जाता है. और कहा जाता है कि इसे रखो या बरे काम कीची जाए, इसे भूलना नहीं है. अब एस पी मिस्टर कननन या कानन जो भी कहले, वे के बिजय कुमार से पूस्टे हैं, ये देखिए अब तक तो हमने इन दोनों को यही बताया है, कि आपरेशन परचाना है, लेकिन मेरा टार्ग कौन है यह तो हमने बताया नहीं, तो अब वक्त आ गया है कि टार्गेट के बारे में भी बता दें, तो के बिजय कुमार का क्रीन सिगनल होता है, और बता दिया जाता है कि टार्गेट पर फिरप्पन और उनके तीन लोग है, ये लोग ही हैं, जो पप्रा-पत्ती, पुलि के पास है जो उनके पास फती हुई टिकट है उसका नंबर ये है और जब लोटरी के टिकट का मिलान कर लेंगे दोनों को चोड़ कर तभी हुए तुम्हारे साथ चलेंगे तो देखे बिरप्पन का नाम सुनते ही शरबानन के देह में छुचुरी छुच जाती है और दुर्र है या कोई और है मुझे जो ड्यूटी दी गई है वह मुझे पूरा करना है तो खैर दुरें तो कुछ नहीं बोलते हैं शरबानन कहता है कि विजय कुमार को सर आपने भरोसा किया मुझे पर आखिर में मैं आसा पर खड़ा उतरने की कोशिस करूंगा चाहे कुछ भी हो जा अक्टूबर की राच दस वजे बिरप्पन को जंगल से बाहर आना है अब पूरी टीम चली वहां जहां एमबुस बिछाया किया है जहां बिरप्पन को मारा जाना है अजरात को और रैकी तो बहुत पहले कर ली गई थी वहां तैयारियां भी कर ली गई थी और तैयारी इस पी मिस्टर कलनन वहाँ पहुशते हैं तो देखते हैं ये देखे एक स्कूल की बिल्डिंग है पारी के पास तो वहाँ देखते हैं कि छा कमांडो जो हैं वहाँ छट पर क्लास निकोब राइफल के साथ बिल्कुल मुर्चा लिये हुए है इस तरीके से लेते हुए है सरक की तो उनकी नाल है मानो वह सेलफी ले रहे हो तब कि जमाने में सेलफी तो सुना ही नहीं गया था तो उन्होंने देखा कि ये मुर्चा ठीक है एक और से जहां से गोली चलनी है अब और क्या विवस्था की गई कि इस तरीके से घराबंदी की गई तो देखिए एक पुलिस क सिक्रेट गारी जो बिल्कुल पहचानी नहीं जा सकती थी उस पर गन्ना मतलब सुगर के बिहार की भासा में केतारी और एक तो इस गारी पर सुगर केन को ला तिया गया और गारी को बीच सड़क पर ऐसे खड़ा किया गया मानो गारी खड़ा हो गई है और यह बिल्कुल क इस गारी को 20 सरक पर खड़ा कर दिया गया ताकि जब कोकून पीछे से आए मतलब एंबुलेंस पीछे से आए जिस पर बिरप्पन और उनके लोग सबार है तो यह गारी रास्ते में आगे बढ़ने के पहले अब रोधक बन जाए कोकून रुख जाए और इस गारी में जिसमें सुगर के इनकी गारी आप करने इसे मिठाई का डबा भी कहा गया कोट बर्ड में इसमें स्टियेट के तीन टेकनिकल एक्सपर्ट बैठे है उस केतारी के भीतर और इनका काम यह है कि कोकून मतलब वो एंबुलेंस जिसे भीजा गया है उसका सिगनल इन टेकनिकल एक्सपर्ट को मिलना है तो यह टेकनिकल एक्सपर्ट उस सिगनल को प्राप्ट करेंगे गारी के मुब्मेंट को प्राप्ट करेंगे और फिर वे आगे जो आप्रेशन के कमांडर है के बिजय कुमार और स्पी मिस्तर कंनन उसे फॉर्वर्ट करेंगे तो इस तरिकी की तयारी हो गई तो अब देखिए ये अब सरक को रुका गया एक और लॉरी तयार की गई उसे सरक के दूसरे किनारे पर पेर के पीछे तिर्चा कर खरा किया गया तो ये जो लॉरी थी इस लॉरी में आगे के आधे हिस्से में मिट्टी भरी हुई थी ऐसे मिट्टी भरी हुई तरके होती है तो आधे हिस्से में मिट्टी भरी हुई थी और जो पिछला आधा हिस्सा था उसमें स्टीएप के कमांडोज खरे थे छुद कर तो इसलिए कि जब कोकून बिल्कुल करीब आ जाएगी तो गोली इधर से भी चलेगी छट से भी चलेगी और जो टेक्निकल एक्सपर्ट बैठे हैं वे भी कमांडोज हैं वे भी गोली चलाएंगे तो ये काम हो गया और स्टियेट के इंस्पेक्टर चार्स उन्होंने तो ज साइट है लेकिन एंबुलिस की लाइट से आप निशाना नहीं सा सकते हैं और वहां बहुत पहले रौसनी जलाई भी नहीं जा सकती थी यदि रौसनी ऐसी जगह पर पहले से जलाई जाती तो सक होता शुभा होता और तो इंस्पेक्टर चार्स ने क्या किया कि सेलफी एस् जैसे धंडे उसने खोज निकाले और दंडे के एक छोर पर उसने लाइट फिट कर दिया इस पाट लाइट और इस तरीके से फिट कर दिया गया कि वह कोकुन जहां आकर रुके उसे सीठे रौसनी फेके देखिए दुर्रई और सर्वानन को जो एंबुलेंस लेकर गया है विरप्पन कोला ने उसे पहले पूरा मैप समझा दिया गया था कि तुम्हें आकर कोकुन को रोकना कहा है तुम जब वहां पहुंचोगे तो आगे बढ़ने का रास्ता ट्रक रोके रखेगी जो बिल्कुल मिठाई का बक्सा है जिस पर सूगर केन है तो तुम्हें नीचे अब जलाना था जब कोकुन यहां तक पहुचने में उसे मातर तीस सेकंड का बक्ट रहे मतलब यह भी सिगनल था कमांडोस को कि देखो लाइड जग गई है जगमग हो गया है और अब तुम्हें ऑपरेशन कर देना है अब इसके पीछे देखिए इस जो कोकुन जो आ रही थी उसके दूर पीछे एक सिविलियन गारी में दीएसपी ठीरू थे और उनका काम यह था कि कोकुन को आगे जाने दीजिए आप थोड़ा पीछे रहिए और यहां देखे रहिए कि अब आपके पीछे से कोई गारी ना है क्योंकि मुत्वेर ऐसी जगा की जानी है जहां सि थी ठीरू एक सिविलियन गारी में पीछे से चले आ रहे हैं कोकुन देख नहीं पा रहा है और वहां पीछे से ट्रैफिक को ब्लॉक किये हुए हैं तो अब देखिए इस तरीके से हो गया अब देखिए चारों तरब से घेरा बंदी हो गई है एक और दीएसपी जिनकी पुर्वी लाके में थे जिनका काम था रास्ता रोकना ताकि कोई इधर से नहीं पीछे से ठीरू इधर से देश पर धर्मापुरी के पास लगे हुए थे और एक कुमार सेन थे इंस्पेक्टर देखिए इन्हें ऑप्रेशन के बारे में पता था और इन्हें एक ऐसी जगह बैठाया गया था जहां इस बात की संभावना थी कि वहां बिरप्पन के लोग मुख्विर की तौर पर मौजूद हो सकते हैं तो देखिए जगत ही पपड़ा पत्ती पुलिस सेसन जहां से बिरप्पन को बाहर आना था और वहां के बीच जहां यह एमबुस लगा गया था तो बीच में एक धाबा था तो यह जो इंस्पेक्टर कुमार सेन थे वो धाबे पर इसी धाबे पर बिलकुल अन्मने धंग से खाना खाने का नातक कर रहे थे और इन्हों ने अपने को खली बेचने वाला ब्यक्ति बना रखा था तो इसलिए बना रखा था और इसलिए व अग्मी बैठाया होगा तो यही एक धाबा होगा तो इस तरीके से यह एंबुस की जगह पूरी तयार थी और उधर कोकून चलते चलते वहां पहुँच गई कोकून में दोनों जा रहे थे दुर्रई और सर्बानन बीच रास्ते में शर्बानन ने दुर्रई से कुछ पहुचने के पहले ऐसा हुआ कि शर्बानन को साइकी पर जाते हुए चार पूलिस बाले दिख गए गस्ती पर निकले थे अब सर्बानन परिशान हो गया उसने इस सारों इशारों में दुर्रई को कहा कि ये क्या तो दुर्रई ने कहा चुप रहो क्या ये हमारी और ही आ या कैसे हम कर सकते हैं तो खैच चुप करा दिया गया और हुआ भी यह ही कि यो साइकिल गस्ती बाले सिपाई थे आगे निकल गए अब रात के नौ बज कर पच्पन मिनत हुरे हैं पांच मिनत बचा है बिरप्पन के बाहर आने का तो देखिए बिरप्पन की बुद्धी क कैसे मरी अंत समय में बिरप्पन यह भी कर सकता था कि वह एक आदमी को बाहर गशता अंतिम समय में स्थान बदल लेता जिदर एंबुलेंस ने रास्ता चुना था उधर से रास्ता बिपीट कर लेता लेकिन यह समनी होता है तो अब पांच मिनत के बाद बिरपन बाहर आए और मुलाकात कैसे होगी आगे वह खलास कैसे होगा यह बताएंगे आपको खबरों की पीछे के एपिसोन नमबर 352 में कल रात 9 बजे कल रात 9 बजे ऑपरेशन बिरपन समाप्त होगा पूरी कहानी रोमान चक होने वाली है बहादुरी की कहानी है और आतन के खात्मी की कहान ही है तो इंतजार कीजेगा कल रात 9 बजे का और चलते चलते यदि अब तक आपने हमारी यूटूब चैनल खबरों की पीछे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिजेगा एक और अंदरोध कि यदि आप कोई भूल सुधार चाहते हैं सीधे तोर पर मुझे पर करना चाहते हैं कोई कहानी बताना चाहते हैं कोई कहानी सुनाना चाहते हैं तो आप हमें ग्यानिस्ट्व लाइव एडिरेट जीबिल डॉट कॉम पर मेल कर सकते हैं बस इसका ख्याल रखिएगा यदि कोई विसेश कहानी सुनाने को कह रहे हैं बताने को कह रहे हैं तो आपकी पहचान को तब तक गोपनिय रखते हैं जब तक आपसे अनुमती न प्राप्त कर लें तो आज के लिए इतना ही हमें दिजी इजाज़त बहुत बहुत धन्यबाद मिलेंगे कल राट 9 बजे